Hello everyone, this is Utkarsh Srivastava आज हम कवर करने वाले हैं हमारी क्लास टेंथ Economics के चारों चैप्टर्स को, वो भी इस छोटी सी वीडियो के अंदर, यानी इस वीडियो के बाद आपकी Economics पूरी कंप्लीट हो जाएगी, आपके 20 नंबर पक्के हो जाएंगे, कहीं नहीं जाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। पहला चैप्टर है हमारा Development। Development क्या होता है? Development का मतलब होता है पॉजिटिव ग्रोथ। कहीं पर ग्रोथ हो रही होती है, हम बोलते हैं वहाँ पर Development हो रहा है। अब जब कंट्री में Development होता है तो उसको हम नेशनल Development बोलते हैं, हमारी पर्सनैलिटी में Development होता है तो हम उसको पर्सनैलिटी Development बोलते हैं, ठीक है। अब Development के बारे में लोगों के अलग अलग ओपिनियंस होते हैं, यानी नंबर वन पॉइंट, अलग अलग लोगों के लिए Development का मतलब अलग अलग हो रखा है। आपके लिए शायद Development का मतलब है अच्छा हॉस्पिटल बन जाए, किसी और के लिए Development का मतलब है अच्छा पुलिस स्टेशन या अच्छी इंडस्ट्रीज हो जाए, किसी और के लिए है एम्प्लॉयमेंट मिल जाए। यानी different people have different development goals, अलग अलग लोगों के अलग अलग Development गोल्स होते हैं और हो सकता है जो किसी एक के लिए Development हो वो किसी और के लिए डिस्ट्रक्शन बन जाए। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल चलता है, वो है हमारा डैम्स का। डैम्स में क्या होता है, जब डैम्स बनते हैं तो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को बड़ी खुशी होती है कि डैम बन रहा है, प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होगी, सब कुछ बढ़िया होगा। लेकिन जिनके घर पर डैम बनता है, यानी जिनके गांव में डैम बनता है, वो नाराज़ होते हैं क्योंकि उनको अपना गांव छोड़कर जाना पड़ता है, उन एनिमल्स को अपना गांव छोड़कर जाना पड़ता है। तो ऐसे में जो किसी एक के लिए विकास है, जो किसी एक के लिए Development है, वो किसी और के लिए डिस्ट्रक्शन है, किसी और के लिए विनाश है। एक और भी बात चलती है Development के बारे में, that for development people look at a mix of goals. जब हम Development के बारे में बात करते हैं तो हम सिर्फ ये नहीं बोलते कि अच्छी रोड बन जाए और बस काफ़ी है, हम बोलते हैं अच्छी रोड्स भी बन जाए, अच्छे हॉस्पिटल्स भी हो जाए, अच्छा पुलिस स्टेशन भी हो, अच्छी एजुकेशन भी हो। यानी जब हम Development के बारे में बात कर रहे हैं, हम बहुत सारे गोल्स के बारे में बात कर रहे हैं, इसीलिए हम बोलते हैं that for development people look at a mix of goals. I hope ये चीज़ क्लियर होती है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, नेशनल Development। तो जैसा मैंने बोला था, जब हम कंट्री के Development के बारे में बात करेंगे तो वो हमारा नेशनल Development कहलाता है। अब कंट्री का Development हो रहा है नहीं हो रहा है कैसे पता करेंगे? पर्सनैलिटी में Development है या नहीं है ये तो बहुत ईजी है पता करना, लेकिन कंट्री में हो रहा है नहीं हो रहा है इसको पता करने के लिए हम यूज़ करते हैं अलग अलग मेथड्स का, जिनमें से एक मेथड है जो वर्ल्ड बैंक यूज़ करता है, per capita income. Per capita income होती क्या है? पर कैपिटा इनकम को हम एवरेज इनकम भी बोलते हैं। इससे हमें पता चलता है ऑन एन एवरेज एक देश में रहने वाला इंसान कितना कमाता है। अगर मैंने बोला कि इंडिया में पर कैपिटा इनकम थाउजेंड रुपीज़ है तो इसका मतलब ऑन एन एवरेज इंडिया में रहने वाला हर एक इंसान हज़ार रुपये तो कमा ही रहा है। तो एवरेज इनकम से हम पता करते हैं कंट्री डेवलप्ड है या नहीं है। बेसिकली क्या करता है वर्ल्ड बैंक, एक एवरेज इनकम सेट कर देता है। लेट जस्ट से उसने सेट कर दी टेन डॉलर या उन्होंने सेट कर दी टेन थाउजेंड रुपीज़। तो अगर किसी देश की एवरेज इनकम टेन डॉलर से ज़्यादा है तो वो डेवलप्ड कहलाएगा। अगर किसी देश की इनकम टेन डॉलर के आसपास है तो वो डेवलपिंग कहलाएगा। और अगर किसी देश की इनकम टेन डॉलर से बहुत कम है तो वो क्या कहलाएगा, अंडर डेवलप्ड, अंडर डेवलप्ड कहलाएगा। आई होप ये क्लियर होता है। अब ये पर कैपिटा इनकम निकलती कैसे? इसको निकालने का बड़ा ही सिंपल सा तरीका है। इसको निकालने के लिए हमको क्या करना होता है, total income divided by total population. अगर मैं बोलूँ एक एरिया की टोटल इनकम दस हज़ार है और वहाँ की टोटल पॉपुलेशन फाइव तो एवरेज इनकम कितनी हो जाएगी? Ten thousand divided by five यानी कि टू थाउज़ेंड हमारी एवरेज इनकम हो जाएगी। अब सिर्फ इनकम नहीं, और भी तरीके होते हैं कंट्रीज़ को कंपेयर करने के, जैसे जो यूएनडीपी होता है यानी यूनाइटेड नेशन Development प्रोग्राम, ये क्या करता है, एक रिपोर्ट पब्लिश करता है जिसका नाम होता है ह्यूमन Development रिपोर्ट। और इस रिपोर्ट में वो क्या करता है, कंट्रीज़ को कंपेयर करता है, पूरे वर्ल्ड में जो कंट्रीज़ हैं उनको कंपेयर करता है on the basis of three factors. पहला फैक्टर हमारा पर कैपिटा इनकम रहता है, पर कैपिटा इनकम आपको पता ही है यानी एवरेज इनकम। दूसरा फैक्टर होता है infant mortality rate. Infant mortality rate का मतलब उससे हमें पता चलता है हेल्थ स्टेटस के बारे में कि उस देश में हेल्थ स्टेटस कैसा है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट से हमें पता चलता है कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो एक साल के होने से पहले पहले उनकी डेथ हो जाती है। तो अगर ज़्यादा बच्चों की डेथ हो रही है यानी उस देश में जो हेल्थ सिस्टम है वो अच्छा नहीं है, और अगर कम बच्चों की डेथ हो रही है यानी इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कम है तो इसका मतलब वहाँ का हेल्थ स्टेटस अच्छा है, हेल्थ सिस्टम अच्छा है। तीसरा तरीका होता है वो होता है हमारा कौन सा, लिटरेसी रेट। लिटरेसी रेट में हम देखते हैं कितने बच्चे ऐसे हैं जिनकी उम्र सात और सात साल से ऊपर है और जो किसी एक लैंग्वेज में लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो अगर लिटरेसी रेट अच्छी है तो यूएनडीपी बोलेगा कंट्री डेवलप्ड है, और अगर लिटरेसी रेट अच्छी नहीं है तो यूएनडीपी बोलेगा कंट्री डेवलप्ड नहीं है। तो यूएनडीपी क्या करता है, United Nation Development Programme HDR यानी ह्यूमन Development रिपोर्ट को पब्लिश करता है और तीन फैक्टर्स के बेसिस पर कंट्रीज को कंपेयर करता है। कौन कौन से, पहला पर कैपिटा इनकम, दूसरा इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट एंड तीसरा लिटरेसी रेट। आई होप ये चीज़ भी आपको क्लियर हो जाती है। उसके बाद हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is sustainability of development या सस्टेनेबल Development. सस्टेनेबल Development का क्या मतलब है, वर्ड को पकड़ो, सस्टेनेबल, सस्टेन, सस्टेन मतलब जो लंबे टाइम तक चले या जो सस्टेन करे आए। जैसे मैंने आपको दस रुपये दिए तो पाँच रुपये आपने आज इस्तेमाल कर लिया और पाँच रुपये आपने क्या किया, बचा लिए, यानी बचाकर आगे के लिए रख लिए, तो आपने पाँच रुपये सस्टेन कर लिए, फ्यूचर के लिए बचा कर रख लिए। तो सस्टेनेबल Development में क्या होता है, सस्टेनेबल Development में हम क्या करते हैं कि हम रिसोर्सेज को इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं कि हम उनको सस्टेन कर सकें, यानी आगे आने वाले टाइम के लिए बचा कर रख सकें। तो इसकी सिंपल सी डेफिनेशन होती है, ये एक ऐसा Development है जहाँ पर हम रिसोर्सेज को इस तरीके से यूज़ करते हैं कि हम आज भी उनको यूज़ कर लें और फ्यूचर में के लिए उनको बचा कर भी रख लें और साथ ही साथ एनवायरनमेंट को कोई हार्म भी ना पहुंचे। इस प्रकार जब Development होता है तो हम बोलते हैं सस्टेनेबल Development है। जैसे पेट्रोल का सस्टेनेबल Development हो रहा है कि कम से कम पेट्रोल यूज़ करो सो that future आने वाली जनरेशन को वो पेट्रोल यूज़ करने का मौका मिल जाए, वरना ऐसा ना हो कि तुमने तो बढ़िया गाड़ियाँ वाड़ियाँ घुमा ली, वो बेचारे पैदल घूम रहे हैं यहाँ से वहाँ। तो हमें पेट्रोल का या जितनी भी नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज हैं उनका सस्टेनेबल Development करना ज़रूरी है। पेपर में एक सवाल बनता है कि why the issue of sustainability is important to us. इसका सिंपल सा मतलब है कि सस्टेनेबल Development क्यों ज़रूरी है, तो वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि सस्टेनेबल Development से क्या होगा, हम रिसोर्सेज को प्रिजर्व करके रख पाएंगे फ्यूचर के लिए, एंड नंबर टू चीज़, इस Development से हम इन्वायरमेंट को कोई हार्म भी नहीं पहुंचाएंगे। तो I hope आपको सस्टेनेबल Development भी क्लियर होता होगा। यहाँ पर तुम्हारा ये चैप्टर खत्म होता है, यानी Development चैप्टर खत्म होता है। अभी मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर पर जिसका नाम है sectors of the Indian economy. तो sectors of the Indian economy chapter में सिंपल सी बात है, जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हो रही होती है एक देश के अंदर, यानी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं जो इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रही हैं, छोटे से छोटा काम हो बड़े से बड़ा काम हो, उनको हम तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, primary, secondary and tertiary. One by one जानते हैं जल्दी जल्दी। प्राइमरी एक्टिविटीज़ में क्या होता है, हम कच्चा माल बनाते हैं। अब प्राइमरी एक्टिविटीज़ में क्या होता है, हम गुड्स को ऑब्टेन करते हैं from natural resources. Natural resources जैसे कि पेड़ हो गया, पेड़ से हमने लकड़ी को ऑब्टेन किया, हमने गेहूं को ऑब्टेन किया, हमने कपड़े बनाने के लिए वूल वूल को ऑब्टेन करते हैं, एक एनिमल से ऑब्टेन करते हैं, हम दूध को ऑब्टेन करते हैं एक एनिमल से। तो ये सब क्या है, यहाँ पर हम एक नेचुरल रिसोर्स से चीज़ों को ऑब्टेन कर रहे हैं। तो वो एक्टिविटीज़ जहाँ पर हम चीज़ों को ऑब्टेन करते हैं फ्रॉम अ नेचुरल रिसोर्स, उन सभी एक्टिविटीज़ को हम प्राइमरी एक्टिविटीज़ बोलते हैं। अब प्राइमरी एक्टिविटी में ज़्यादा जो चीज़ें होती हैं, एक्टिविटीज़ होती हैं, वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड होती हैं, इसलिए इसको हम एग्रीकल्चर एंड रिलेटेड सेक्टर भी बोलते हैं। अब प्राइमरी एक्टिविटी में हमने क्या किया, कच्चा माल बनाया, तो अब कच्चे माल को पक्के माल में कन्वर्ट करना है, तो वो पक्का माल कन्वर्ट होता है और कहलाता है सेकेंडरी सेक्टर की एक्टिविटी। तो सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है, हम कच्चे माल को यानी लेस वैल्यूएबल प्रोडक्ट को एक मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं with the help of manufacturing. और ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं इनको हम सेकेंडरी सेक्टर की एक्टिविटीज़ बोलते हैं। जैसे हमारे पास लकड़ी थी तो लकड़ी लेस वैल्यूएबल है, उसको बेचने जाओगे सस्ती बिचेगी, लेकिन अगर उसी की जगह तुम उसको फर्नीचर बना दोगे मैन्युफैक्चर करके तो फर्नीचर बहुत महंगा जाएगा। तो सेकेंडरी सेक्टर में हम क्या करते हैं, एक लेस वैल्यूएबल प्रोडक्ट को एक मोर वैल्यूएबल प्रोडक्ट में कन्वर्ट करते हैं with the help of manufacturing. अब सेकेंडरी सेक्टर में जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो ज़्यादातर इंडस्ट्रीज़ या फैक्ट्रीज से रिलेटेड हैं, तो इसीलिए हम इसको एक इंडस्ट्रियल सेक्टर भी बोलते हैं। फिर आता है हमारा टर्सरी सेक्टर। टर्सरी सेक्टर जो होता है वो अलग होता है प्राइमरी और सेकेंडरी से, क्योंकि ये क्या करता है, इसमें कोई भी गुड्स प्रोड्यूस नहीं होते, इनमें कुछ भी नया प्रोड्यूस नहीं होता, ये सिर्फ एक हेल्प का काम करता है, एक हेल्पर का काम करता है। ये प्राइमरी और सेकेंडरी की हेल्प करता है, जैसे ट्रांसपोर्ट कर देगा, आपने फर्नीचर बनाया, फर्नीचर को ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर देगा, फर्नीचर बनाने के लिए पैसा चाहिए तो कहाँ से मिलेगा, टर्सरी सेक्टर से मिलेगा। तो टर्सरी सेक्टर में क्या होता है, कोई भी गुड्स प्रोड्यूस नहीं होते, सिर्फ सर्विस प्रोवाइड की जाती है, बैंकिंग सर्विस, कम्युनिकेशन, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, इसीलिए इस सेक्टर को हम सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। एक सवाल बनता है, how tertiary sector is different from other two sectors, तो इसका सवाल का जवाब क्या है, क्योंकि टर्सरी सेक्टर में कोई भी गुड्स प्रोड्यूस नहीं होता, सिर्फ सर्विस प्रोवाइड की जाती है। फिर आता है जीडीपी। जीडीपी क्या होती है, अब ये तीनों सेक्टर हैं, primary, secondary and tertiary sector, इनमें कुछ ना कुछ प्रोडक्शन होता होगा, कुछ ना कुछ चीज़ें बन रही है तो इनका कुछ ना कुछ प्रोडक्शन होता होगा एक साल के अंदर। तो इन तीनों में कितना प्रोडक्शन हुआ एक साल के अंदर उसको सम कर देंगे तो हमें जीडीपी मिल जाएगी। अगर मैं बोलूँ प्राइमरी में प्रोडक्शन हुआ ट्वेंटी, सेकेंडरी में हुआ ट्वेंटी, टर्सरी में हुआ ट्वेंटी, तो क्या हो गया, एक साल की जीडीपी निकल कर कितनी आ जाएगी हमारी, सिक्सटी निकल कर आ जाएगी। ये सिंपल समझने का तरीका है, वैसे जीडीपी को ऐसे कैलकुलेट नहीं किया जाता, लेकिन जो आपकी बुक की डेफिनेशन जाएगी मैं उस हिसाब से आपको बता रहा हूँ। तो जीडीपी क्या है, एक साल के अंदर तीनों सेक्टर्स में कितना टोटल प्रोडक्शन हुआ है उस वो हमें बताता है जीडीपी। ओके, जितनी ज़्यादा जीडीपी होगी इसका मतलब उस देश की इकोनॉमी उतनी अच्छी जा रही है। अब बेसिकली हमने पिछले कुछ टाइम में देखा है कि पहले के टाइम पर क्या हुआ करता था, नाइनटीन सिक्सटीज़ नाइनटीन फोर्टीज़ के टाइम पर प्राइमरी सेक्टर बहुत अच्छा पार्टिसिपेट करता था जीडीपी में, बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट करता था, लेकिन पिछले कुछ टाइम में क्या हुआ है, टर्सरी सेक्टर का कॉन्ट्रीब्यूशन बढ़ गया है और प्राइमरी का कम हो गया है। तो ऐसे क्या रीज़न है कि टर्सरी सेक्टर की इंपॉर्टेंस दिन ब दिन बढ़ती जा रही है? बहुत सिंपल रीज़न है। टर्सरी सेक्टर की इंपॉर्टेंस इसलिए बढ़ रही है क्योंकि नंबर वन चीज़, टर्सरी सेक्टर में जो एक्टिविटीज़ आती हैं वो बेसिक एक्टिविटीज़ है, तो उनकी रिक्वायरमेंट कभी खत्म नहीं होगी। जैसे बैंकिंग हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, रेलवेज हो गया, पुलिस हो गया, ये बेसिक सर्विस हो चुकी है, इनके बिना आप अपनी ज़िंदगी की कल्पना भी नहीं कर सकते। तो ये सर्विस तो हमेशा क्या है, सदाबहार हो चुकी है और इनकी रिक्वायरमेंट हमेशा बढ़ेगी, तो टर्सरी सेक्टर की इंपॉर्टेंस भी बढ़ेगी।
सेकेंड चीज़, आज के टाइम पर जैसे जैसे लोगों की इनकम लेवल राइज हो रही है तो लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी राइज हो रहा है, जिससे वो क्या कर रहे हैं, नई नई सर्विसेज की डिमांड कर रहे हैं, जैसे private hotels, private rooms, private restaurants, private schools, जिसकी वजह से भी सर्विस सेक्टर को एक बूम मिल रहा है, एक बूस्ट मिल रहा है। तीसरी चीज़ आईटी। आज के टाइम पर आप देखते हो ना एआई से एआई ने कितना तगड़ा चीज़ों को चेंज कर दिया है, तो यही हो रहा है आज के टाइम पर। आईटी और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी आगे जा रही है कि उससे भी सर्विस सेक्टर में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही हैं और सर्विस सेक्टर को यानी आईटी सेक्टर की इंपॉर्टेंस जो है वो लगातार बढ़ती जा रही है। अब बेसिकली प्रॉब्लम ये आई है कि पिछले कुछ टाइम के अंदर कंट्रीब्यूशन तो बढ़ा है लेकिन एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ा है, यानी कि जो कंट्रीब्यूशन है जीडीपी में वो तो लगातार बढ़ता जा रहा है टर्सरी सेक्टर का, लेकिन एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ रहा है, यानी नंबर ऑफ पीपल जो एम्प्लॉयड है वो आज भी बहुत कम है। तो क्या तरीके हैं कि हम और एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं? हम कहते हैं ना आज के टाइम पर इंडिया में बेरोजगारी की समस्या है, इंडिया तो अच्छा कर रहा है इकॉनमी में, लेकिन फिर भी बेरोजगारी की समस्या है, तो इसका मतलब एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं हो रहा है। तो क्या तरीके हैं कि हम एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करते हैं, कर सकते हैं? सबसे पहला तरीका है प्राइमरी सेक्टर पर फोकस करके। पिछले कुछ टाइम में प्राइमरी सेक्टर को बहुत इग्नोर किया गया है, तो अगर हम प्राइमरी सेक्टर में जो लोग हैं यानी एग्रीकल्चर वाले जो लोग हैं उनकी नीड्स पर फोकस करें, उनकी नीड्स को पूरा करें, उनको क्या चाहिए, उनको चाहिए कि उनको प्रॉपर इरिगेशन फैसिलिटी मिल जाए, उनको लोन लेने के लिए प्रॉपर बैंक्स मिल जाए। अगर हम इन चीज़ों को पूरा करें तो हम प्राइमरी सेक्टर में क्या कर सकते हैं, लोगों को काम करने के लिए मोटिवेट कर सकते हैं, और इससे क्या होगा, इससे और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा। माना जाता है कि अगर एजुकेशन सेक्टर पर फोकस किया जाए तो more than twenty lakh jobs create हो सकती हैं। एजुकेशन सेक्टर पर फोकस किया जाएगा तो क्या होगा, नए नए स्कूल्स बनेंगे, स्कूल्स बनाने के लिए कंस्ट्रक्शन वर्कर्स आएंगे, यानी तमाम सारे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होंगे। और यही माना जाता है एम्प्लॉयमेंट में टूरिज्म को लेकर के अगर टूरिज्म पर फोकस किया जाए तो एक साल में तीस लाख से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट किया जा सकता है। अब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो रोज़गार दे, तो वो करने के लिए गवर्नमेंट टाइम टाइम पर कुछ ना कुछ कदम उठाती रहती है। जैसे 2005 में एक कदम उठाया गया था, नरेगा लाया गया था, national rural employment guarantee act, जिसका बाद में नाम हो गया Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, that is MNREGA. NREGA में बेसिकली क्या होता है, नरेगा एक एक्ट है जो क्या करता है, राइट टू वर्क को इंश्योर करता है। राइट टू वर्क यानी लोगों को काम करने का अधिकार है और सरकार की जिम्मेदारी है कि वो लोगों को काम दे। तो इस एक्ट में क्या दिया जाता है, जो रूरल इंडिया के लोग होते हैं यानी जो ग्रामीण इलाके के लोग होते हैं जिनको काम की ज़रूरत होती है, उनको हंड्रेड डेज़ के लिए काम दिया जाता है, जिसके लिए उनको वेजेस मिलती हैं। और अगर कभी ऐसा हो गया कि सरकार उन्हें काम नहीं दे पाई तो क्योंकि ये सरकार की गलती मानी जाएगी तो सरकार उन्हें अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस यानी थोड़ा बहुत पैसा दे देती है बिना काम के भी, क्योंकि ये सरकार की गलती है, सरकार की जिम्मेदारी है काम देना नरेगा के अंदर में, और सरकार अगर काम नहीं दे रही है तो इट्स अ मिस्टेक ऑफ सरकार। साथ ही साथ इसमें एक और चीज़ होती है, जनरली आपको जो काम मिलता है ना नरेगा के अंदर, आपको अपनी लोकेलिटी में ही मिलता है, अपने गांव के आसपास, अपने विलेज के आसपास ही मिलता है। जैसे आप आज के टाइम पर देखते हो कि कहीं गाँव में तालाब बनना होता है तो उसी गाँव के वर्कर्स क्या कर रहे होते हैं, वो तालाब बना रहे होते हैं, या उसी गाँव के वर्कर्स जो होते हैं वो काम कर रहे होते हैं। तो वो किस किसके अंडर काम कर रहे हैं, नरेगा के अंदर। नरेगा के अंडर में वो काम करेंगे सौ दिन, उसके लिए उनको क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। अब बेसिकली ये तो हो गया एम्प्लॉयमेंट के बारे में। नरेगा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना, समझ लेना, जो भी करना है कर लेना, बट वैसे तो अब तुम समझ ही गए होगे क्योंकि एक रिवीजन क्लास भी चल रही है। अब आते हैं हमारे अनएम्प्लॉयमेंट पे। अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी। बेरोजगारी दो प्रकार की होती है, एक होती है खुली बेरोजगारी यानी ओपन अनएम्प्लॉयमेंट, एक होती है डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट यानी छिपी हुई।
ओपन अनएम्प्लॉयमेंट, रोड पर एक बंदा जा रहा है, वो रोज यहाँ से वहाँ घूमता रहता है, कभी ताश खेलता है, कभी कुछ करता रहता है, ये सब करता है, तुम्हें दिख रहा है वो बंदा खुला बेरोजगार है। तुम देखोगे और बोलोगे यार ये तो नल्ला है, ये तो खुला बेरोजगार है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो चालाक होते हैं, जो बेरोजगार होते हैं लेकिन ये दिखाते नहीं है कि वो बेरोजगार है। वो क्या करते हैं, किसी ऐसी जगह पे काम करने लगते हैं जहाँ पर उनकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन वो बस काम करने लग जाते हैं। जैसे मान लो एक काम है जो दो लोग मिलकर कर सकते हैं, तो दो लोग मिलकर उस काम को कर सकते हैं, लेकिन उस काम में चार लोग आ गए, तो ऐसे में जो दो लोग और एक्स्ट्रा आ गए तो लोगों को लगेगा ये दो लोग के पास रोज़गार है, एम्प्लॉयमेंट है, लेकिन असल में ये लोग बेरोज़गार कहलाएंगे। तो ये डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है, एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पर रिक्वायर्ड नंबर से ज़्यादा लोग काम कर रहे होते हैं। जैसे आपको इमेज में दिख रहा होगा एक हल चलाते हुए, तो पांच लोग मिलकर हल चला रहे हैं, यहाँ पर दो बैल चला रहे हैं और पांच लोग हैं, तो पांच लोगों की ज़रूरत थोड़ी ना है, लेकिन ये पांच लोग मिलकर चला रहे हैं। क्यों? जिससे दूर से अगर कोई निकलेगा, तुम गाड़ी से निकलोगे भगाते हो, बोलोगे यार पांच लोगों के पास रोज़गार है, लेकिन असल में इनमें से दो या तीन लोगों के पास रोज़गार नहीं है, ये लोग छिपी हुई बेरोज़गारी में है, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में है। तो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है, एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पर रिक्वायर्ड नंबर से ज़्यादा वर्कर्स प्रेजेंट होते हैं, तो वहाँ पर हम बोलते हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। जैसे मैं आपको एक सिचुएशन देता हूँ कि मैं पढ़ा रहा हूँ, मैं पढ़ाने के लिए अकेला काफ़ी हूँ, लेकिन मैं दस लोगों की टीम बना लूँ, तो ऐसे में जो बाकी नौ लोग होंगे वो क्या किस क्या कहलाएंगे, वो डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में कहलाएंगे। सिंपल है, आप एक दुकान पर बैठते हो, दुकान पर बैठने के लिए आप अकेले काफ़ी हो, लेकिन आप दस लोगों को लगा लेते हो, तो बाकी जितने भी एक्स्ट्रा लोग हैं वो किस में कहलाएंगे, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट में कहलाएंगे। अब जो एम्प्लॉयमेंट कंडीशंस होती हैं उनके आधार पर हम दो टाइप के सेक्टर्स को डिवाइड करते हैं, ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज सेक्टर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर। ऑर्गेनाइज बहुत वर्ड से पकड़ो, आप एक रूम में एंटर करते हो और आप बोलते हो ये रूम बहुत ऑर्गेनाइज्ड है, यानी सब कुछ व्यवस्थित है, सब कुछ बढ़िया सिस्टम से चल रहा है। और आप एक रूम में जाते हो बोलते हो यार बहुत सब कुछ अनऑर्गेनाइज्ड है, यानी वहाँ पर क्या है, कुछ भी व्यवस्था नहीं है, कुछ भी प्रॉपर तरीके का सिस्टम नहीं है। बहुत ही सिंपल चीज़ है। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या होता है, हर चीज़ बहुत ही व्यवस्था से होती है, यानी कि वहाँ पर जो टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट होते हैं वो रेगुलर होते हैं, यानी लोगों के पास एश्योर्ड वर्क होता है। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा नहीं होता। ऑर्गेनाइज सेक्टर का क्लियर एग्जांपल है गवर्नमेंट टीचर, और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में मान लो एक ऐसा इंसान जो फल की रेडी पर काम कर रहा है, तो फल, फल की रेडी पर जो काम कर रहा है उसका एम्प्लॉयमेंट रेगुलर नहीं है, उसको कभी भी निकाल दिया जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट टीचर को कभी भी विदाउट एनी रीजन नहीं निकाला जाएगा। दूसरा, ऑर्गेनाइज सेक्टर में क्या होता है, जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको वो किसके अंडर में होती हैं, सरकार के अंडर में होती हैं, और वहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो किया जाता है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा कुछ नहीं है। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में अगर आप फल की दुकान पे काम कर रहे हो तो उस दुकान का मालिक ही भगवान है, वो बोलेगा अपने भगवान है, तुम कर लो जो करना है। थर्ड थिंग, ऑर्गेनाइज सेक्टर में प्रॉपर तरीके से फॉर्मल प्रोसेस एंड प्रोसीजर्स होते हैं, हर चीज़ के लिए प्रोसीजर होता है। अगर आपको छुट्टी चाहिए, अगर आपको कुछ भी करना है तो आपके पास एक प्रॉपर प्रोसीजर है जो आप फॉलो करोगे और आपका काम हो जाएगा। अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा कुछ नहीं है, आप मिन्नतें करते रह जाओगे, लेकिन अगर आपका मालिक की इच्छा नहीं है ना आपकी हेल्प करने की या आपको परमिशन देने की, आप कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे उसका, ठीक है। फोर्थ चीज़ क्या होती है ऑर्गेनाइज सेक्टर में, ऑर्गेनाइज सेक्टर में सिक्योरिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट होती है। सिक्योरिटी ऑफ एम्प्लॉयमेंट, अभी कोविड आया था तो जितने भी गवर्नमेंट टीचर थे क्या उनकी जॉब गई? नहीं गई। क्यों? क्योंकि उनका एम्प्लॉयमेंट सिक्योर था। लेकिन जो फल वाले थे, जो रेडी पे काम कर रहे थे, उनकी जॉब चली गई ना। क्यों? क्योंकि उनका एम्प्लॉयमेंट सिक्योर नहीं था। और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो एम्प्लॉयमेंट होता है वो सिक्योर नहीं होता है। एंड ऑर्गेनाइज सेक्टर में हर चीज़ के लिए प्रॉपर प्रोविजंस होते हैं कि आपको कितनी छुट्टी मिलेगी, कितने घंटे काम करना है, अगर एक्स्ट्रा काम करोगे तो उसके आपको एक्स्ट्रा पैसे मिलते हैं। लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक्स्ट्रा काम भी करवाएंगे, तुम्हारा एक्सप्लोइटेशन भी करेंगे, तुमको एक्स्ट्रा पैसे भी नहीं देंगे, जब छुट्टी चाहोगे तब छुट्टी भी नहीं देंगे। ये सारी चीज़ें अनऑर्गेनाइज सेक्टर में होती हैं। अब बेसिकली अगर ये तुम्हें समझना हो तो एक दो सिचुएशन ले लो। एक बार खुद को तुम गवर्नमेंट टीचर मान लो, स्कूल जाते हो, तुम्हें दिख जाएगा अपने स्कूल के गवर्नमेंट टीचर क्या बढ़िया है, और एक तरफ देख लो एक फल की रेडी पे काम करने वाला इंसान छोटू मोटू सा, उसको सपोज करो कि यार उसकी लाइफ कैसी है, इसकी लाइफ कैसी है, अपने आप समझ आ जाएगा ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज सेक्टर में डिफरेंस। अभी मूव ऑन करते हैं लास्ट की तरफ, that is public and private sector. Public and private sector हम किस बेसिस पर डिवाइड करते हैं? On the basis of ownership. Ownership यानी मालिका, मालिकाना हक पर। तो पब्लिक सेक्टर में वो सभी एसेट्स आ जाते हैं जिन पर कंट्रोल कौन कर रहा होता है? गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही होती है, क्योंकि ये पब्लिक सेक्टर है। और यहाँ पर जो एक्टिविटीज़ की जाती हैं वो प्रॉफिट के लिए नहीं, वो पब्लिक वेलफेयर के लिए ज़्यादा होती हैं। जैसे मैंने बोला एक पब्लिक पार्किंग बनाई गई या पब्लिक पार्क बनाया गया, पब्लिक के लिए ग्राउंड बनाया गया, तो वो सारी एक्टिविटीज़ किस काम के लिए हैं? वो एक पब्लिक वेलफेयर के लिए की जा रही हैं। पब्लिक टॉयलेट्स बनाई जा रही हैं पब्लिक वेलफेयर के लिए हैं, और उनको कौन कंट्रोल कर रहा है? गवर्नमेंट कंट्रोल कर रहा है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में जो एसेट्स होते हैं, जो एक्टिविटीज़ होती हैं, उनको कौन कंट्रोल करता है? प्राइवेट इंडिविजुअल्स कंट्रोल करते हैं। और जो प्राइवेट लोग होते हैं वो लोग क्या करते हैं, उन्हें इतना पब्लिक वेलफेयर से मतलब नहीं होता है, उनको किससे मतलब होता है? ज़्यादा प्रॉफिट से मतलब होता है। तो पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर में मेन अंतर क्या है? पब्लिक में they are being controlled by government and private में the ownership is in the hands of individuals. Public में activities are guided not only for profit but also for public welfare, but in private activities are mainly guided for profit. जैसे एक पब्लिक स्कूल है, पब्लिक हॉस्पिटल है, तो वहाँ पर आपको कम खर्चा लगेगा, वहाँ पर सब कुछ सस्ता सस्ता होगा। लेकिन एक प्राइवेट स्कूल जाओगे, प्राइवेट हॉस्पिटल जाओगे, बहुत महंगा खर्चा होगा, क्योंकि वहाँ पर मेन इंटेंशन है कि हमको प्रॉफिट कमाना है। तो ये तुम्हारा पब्लिक प्राइवेट सेक्टर भी हो जाता है। अब एक बात होती है कि जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जो लोग काम कर रहे हैं उनको हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जैसे एक रेडी वाला है या कोई लेबर है, मिस्त्री है, उसको हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में लोग हैं तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या कर दें, गवर्नमेंट एक मिनिमम वेज सेट कर दे, मिनिमम सैलरी फिक्स कर दे कि इनको एक दिन का इतना पैसा तो देना ही देना है। अभी क्या होता है, अभी ज़्यादा वर्कर्स हैं तो कोई पचास रुपये में भी काम करने को तैयार हो जाता है। इससे क्या होता है, बाकी वर्कर्स को नुकसान हो जाता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। तो गवर्नमेंट क्या करे, एक मिनिमम वेज सेट कर दे और minimum number of hours fix कर दे कि तुमको इतना पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ तुम्हें सिर्फ इतने ही घंटे काम करना है। ऐसा नहीं है कि आठ घंटे बोलकर अठारह घंटे काम कराया जा रहा है। तो इस तरीके से हम अनऑर्गेनाइज सेक्टर के वर्कर्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज़, गवर्नमेंट क्या करे, जो छोटे-छोटे एम्प्लॉयड इंडिविजुअल्स हैं, जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल्स हैं, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, उनको लोन प्रोवाइड कर दे। अगर वो, और उनको मौका दे कि अगर वो कुछ खुद का शुरू करवाना चाहते हैं, खुद का कोई बिजनेस, खुद का कोई व्यापार शुरू करना चाहते हैं, तो वो कर सके। तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, उन छोटे छोटे सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल्स को लोन दे सकती है। आपको एक छोटी दुकान खोलने के लिए या एक छोटा सा कुछ भी बिजनेस स्टैब्लिश करने के लिए लोन दे सकती है, सो that आप अपना खुद के लिए कुछ कर पाओ। तीसरी चीज़ क्या कर सकती है, जो बहुत गरीब लोग हैं, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं, जो बिल्कुल ही कमज़ोर हैं, उनको गवर्नमेंट बेसिक चीज़ें प्रोवाइड कर सकती है, नेसेसिटीज़ प्रोवाइड कर सकती है, जैसे food, health care service, education for free. ये हो भी रहा है हमारे देश में और कई जगह पे नहीं भी हो रहा है, बट ये चीज़ें होना ज़रूरी है। जो बहुत कमज़ोर लोग हैं उनको बेसिक सर्विस तो एटलीस्ट फ्री मिल जाए, सो that उनका एक जीवन यापन सही से हो पाए। तो I hope so आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, sectors of the Indian economy chapter समझ आया होगा। अभी मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, जिसका नाम है मनी एंड Credit. यहाँ तक तुमको समझ में आ गया है तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर देना। मूव ऑन करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। तो स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर मनी एंड Credit को, जिसमें हम देखेंगे बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक को सिंपल सिंपल सी लैंग्वेज में। पहले के टाइम पर जब पैसा नहीं चलता था तो लोग क्या करते थे, बार्टर सिस्टम को फॉलो करते थे। आपको एक इमेज दिख रही होगी, बार्टर सिस्टम में क्या होता था, पैसा तो चल नहीं रहा है तो एक चीज़ के बदले दूसरी चीज़ को एक्सचेंज कर लिया जाता था। यानी मुझे कोई चीज़ चाहिए तो मैं उस चीज़ के बदले आपको क्या करूँगा, कोई और चीज़ दे दूंगा। इसमें प्रॉब्लम ये आती थी कि इस सिस्टम में कई बार जो लोगों को चाहिए होता था वो उनको मिलता ही नहीं था। लेट जस्ट से मुझे अपनी कोई चीज़ बेचनी है और मैं चाहता हूँ उसके बदले में आप मुझे चावल दे दो, और आप चावल देने को तैयार नहीं हो, आपके पास देने के लिए कुछ और ही है, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें बेसिकली प्रॉब्लम ये आ जाएगी कि हमारे बीच डील नहीं हो पाएगी। तो बार्टर सिस्टम में एक प्रॉब्लम आती थी, कई बार जो लोगों को चाहिए होता था, जो उनकी डिमांड्स होती थी वो उनको कभी मिलती ही नहीं थी, जिसकी वजह से हमको डील कैंसिल करनी पड़ती थी। और ऐसी सिचुएशन को हम डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स भी बोला करते थे कि डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स होना चाहिए तभी जाकर बार्टर सिस्टम हो पाएगा, यानी दोनों लोगों की डिमांड सिमिलर होने चाहिए। तो बार्टर सिस्टम क्यों रोक दिया गया, क्योंकि ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स नहीं हो पा रहा था और इस वजह से हमको बार्टर सिस्टम को खत्म करना पड़ा। ठीक है, उसके बाद आया फिर रुपी वाला सिस्टम। रुपी यानी कि मनी वाला सिस्टम। मनी की मदद से आप कुछ भी ले सकते हो, कुछ भी बेच, बेच सकते हो। और हमारे देश में मनी किस फॉर्म में चलती है, करेंसी में चलती है। करेंसी कौन सी है, नोट्स एंड कॉइन्स है। और रुपी है, रुपी हमारी करेंसी है। रुपी को लेकर आप पूरे भारत में कहीं पर भी चले जाओ, कोई आपको पेमेंट लेने से मना नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि it has been authorised by the government of India. और हमारे देश में जो नोट्स होते हैं, करेंसी होती है, उसको इशू कौन करता है, Reserve Bank of India issue करती है on behalf of central government. अब बेसिकली टॉपिक ये आता है कि हम लोग पैसे कमाते हैं, अब पैसे को रखते कहाँ हैं। आज के टाइम पर भी अलग-अलग तरीके हैं पैसे को रखने के, पहले के टाइम पर भी अलग-अलग तरीके थे, लेकिन एक सबसे कॉमन तरीका था वो था बैंक में रखना। जो लोग, जो भी लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा होता था उसको वो क्या करते थे, बैंक में जाकर in the form of bank में जाकर डिपॉजिट कर देते थे अपने अकाउंट में और वहाँ पर रखते थे। अब वो जो पैसा वो बैंक में डिपॉजिट करते थे उस पैसे को वो जब चाहे विड्रॉ भी कर सकते थे, यानी निकाल भी सकते थे। इसलिए वो जो उनका पैसा डिपॉजिट था उसको डिमांड डिपॉजिट बोला जाता था। डिमांड डिपॉजिट का मतलब अपनी डिमांड पर कभी भी आप वापस विड्रॉ भी कर सकते हो, इसलिए हम इसको डिमांड डिपॉजिट बोलते थे। अब पैसे जमा करने के या पैसे निकालने के अलग-अलग तरीके होते हैं, जैसे आज के टाइम पर हम यूपीआई सिस्टम फॉलो करते हैं, एटीएम होता है। पहले के टाइम पर इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं थी, तो पहले के टाइम पर एक बड़े कॉमन तरीका था चेक की मदद से। चेक बेसिकली क्या होता था, एक पेपर होता था जो बताता था बैंक को कि जो अकाउंट होल्डर है, यानी जिसने चेक काटा है या जिसके नाम पर चेक काटा गया है, वो चाहता है कि उसके अकाउंट से इतना इतना पैसा किसे दे दिया जाए जिसके नाम पर चेक काटा गया। मैंने आपके नाम पर चेक काटा, यानी कि अकाउंट होल्डर यानी कि मैं, मैं बैंक को बता रहा हूँ कि मेरे अकाउंट से इतना इतना पैसा तुमको दे दिया जाए या तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाए। तो ये भी एक तरीका था क्या करने का, डिपॉजिट्स को करने का, या तो पैसा डिपॉजिट करने का, या पैसे को विड्रॉ कराने का, या पैसे को ट्रांसफ़र कराने का। तो पहले के टाइम पर मेन मेन तरीके यही थे कि हम पैसा डिपॉजिट करके बैंक में रखते थे, जहाँ पर हमें क्या मिलता था, उस पर एक इंटरेस्ट रेट भी मिलता था, जब चाहे हम उस पैसा को निकाल भी सकते थे, और साथ ही साथ चेक के इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा किया जाता था बड़े बड़े अमाउंट को डिपॉजिट करने के लिए, ट्रांसफ़र करने के लिए या विड्रॉ करने के लिए। समय बदलता गया, आज के टाइम पर समय ऐसा आ चुका है कि लोग चेकबुक का बड़ा कम इस्तेमाल करते हैं, एटीएम का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, यूपीआई का ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। अब सवाल ये है कि बैंक वाले इस पैसे का करते क्या है? बैंक कोई चौकीदार तो है नहीं जो तुम्हारा पैसा रख के सिर्फ चौकीदारी करेगा। बैंक क्या करता है, इस पैसे का इस्तेमाल करता है। कैसे इस्तेमाल करता है ये जानेंगे हम इस टॉपिक में, that how bank work. जो भी पैसा हम बैंक में डिपॉजिट करके आते हैं, जो भी रुपए हम बैंक में डिपॉजिट करके आते हैं, तो बैंक क्या करता है, उस पर हमें एक इंटरेस्ट रेट देता है। जैसे मान लो मैं दस रुपये जमा करके आया तो बैंक बोलेगा हम आपके एक साल बाद तेरह रुपये कर देंगे, यानी तीन रुपये मुझे इंटरेस्ट रेट देगा। उसके बाद बैंक क्या करेगा, किसी ऐसे इंसान को जिसको पैसे की ज़रूरत है वो दस रुपये दे देगा। अब उसको दस रुपये देगा और उसको बोलेगा कि एक साल बाद तुम मुझे कितने रुपए तो वापस करना, तुम मुझे सोलह रुपये वापस करना। तो ऐसे में क्या हो जाएगा, एक साल बाद बैंक के पास सोलह रुपये वापस आएंगे, सोलह में से बैंक तेरह रुपये मुझे मेरे वापस कर देगा और जो बचे तीन रुपये हैं वो क्या हो जाएंगे, वो बैंक की दलाली यानी बैंक की सोर्स ऑफ इनकम हो जाएगी, बैंक की कमीशन हो जाएगी, जिससे बैंक अपना खर्चा निकालता है। तो बैंक बेसिकली करते क्या है, बैंक डिपॉजिटर्स का पैसा डिपॉजिट करवाते हैं, उनको एक कम इंटरेस्ट रेट देते हैं। उसके बाद बैंक क्या करते हैं, बोरोवर्स को लोन देते हैं और उन पर एक ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं, और ये जो डिफरेंस होता है इंटरेस्ट रेट में, ये बैंक का सोर्स ऑफ इनकम बन जाता है। और इस तरीके से बैंक काम करते हैं और बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं हमारे इंडिया में बैंक्स, खूब खूब भर भर के प्रॉफिट कमा रहे हैं। ये दस रुपये तीन रुपये, ये तो मैंने एग्जाम्पल दिया है, असल में ये अमाउंट बहुत बड़ा होता है। ठीक है, मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, that is credit. Credit क्या होता है? Credit का मतलब वो नहीं कि मैं आपको अपनी सफलता का Credit देता हूँ या आप मुझे वो वाला Credit नहीं। यहाँ पर Credit का मतलब है लोन से, Credit का मतलब है कर्ज से। तो लोन बेसिकली क्या होता है, दो लोग होते हैं, जब आप लोन लेने जाते हो तो दो लोग होते हैं, एक होता है जो लोन देता है जिसको हम लेंडर बोलते हैं, एक होता है जो लोन लेता है जिसको हम बोरोअर बोलते हैं। तो Credit बेसिकली क्या है, लेंडर और बोरोअर के बीच में एक एग्रीमेंट है जहाँ पर लेंडर बोरोअर को कुछ सामान देता है, कोई पैसा देता है, जहाँ और बोरोअर उससे प्रॉमिस करता है कि मैं आपको इतने इतने टाइम के बाद ये पैसा रीपे कर दूंगा। उसके बदले में क्या करवाता है लेंडर, लेंडर उससे कुछ ना कुछ सिक्योरिटी रखवाता है। अब जब आप किसी से कर्ज लेते हो तो उसके दो इंपैक्ट हो सकते हैं, पहला पॉजिटिव भी, दूसरा नेगेटिव भी। लेट जैसे आपने किसी से कर्ज लिया, आपका बिजनेस बढ़िया चल गया तो उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट है। लेकिन मान लो आपने किसी से कर्ज लिया, आपने किसी से Credit लिया और आपका बिजनेस और फ्लॉप हो गया और ख़राब हो गया, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, आप एक तो आपका बिजनेस फ्लॉप हो गया वो भी लॉस हो जाएगा, अब आपको दूसरे का कर्ज वापस करना है वो भी लॉस हो जाएगा। तो जो Credit है उसके पॉजिटिव इंपैक्ट्स भी हैं, वो एक पॉजिटिव रोल भी प्ले करता है और नेगेटिव रोल भी प्ले करता है। बुक में जो स्टोरी है, एक है सलीम की, जहाँ पर उस बंदे ने Credit लिया था, लोन लिया था, उसका बिजनेस बढ़िया चल गया तो उसको उस Credit से फ़ायदा हुआ। और दूसरी कहानी है स्वप्ना की, जिसने क्या लिया था, लोन लिया था लेकिन उनकी फार्मिंग ख़राब हो गई तो उसने क्या किया, एक और लोन लिया, ऐसे में वो कर्ज में फंसती चली गई। तो basically credit plays two role, one is positive role, other one is negative role. जब नेगेटिव रोल प्ले करता है तो बहुत गंदा रोल प्ले करता है, क्योंकि कई बार क्या होता है, कुछ इंसान इतना कर्ज लेते चले जाते हैं कि मान लो एक कर्ज को लेने के चक्कर में दूसरा कर्ज ले लिया, उसमें फिर वो कर्ज में फंसते हुए चले जाते हैं। और ऐसी सिचुएशन जब आ जाए ना, जब वो कर्ज में फंस जाएँ, उस सिचुएशन को हम डेप्ट ट्रैप बोलते हैं। डेप्ट का मतलब कर्ज और ट्रैप का मतलब फंसना, कर्ज में फंसना। मान लो आपने मेरे से लोन लिया और, और अब मैं आपसे अपना पैसा वापस मांग रहा हूँ, आपका बिजनेस ख़राब हो चुका है, तो आपने मेरा लोन वापस करने के लिए किसी और से या किसी भी बैंक से एक और लोन ले लिया। तो ऐसे में क्या हो गया, एक लोन वापस करने के लिए आपने मुझ एक दूसरे से लोन लिया, अब आप कर्ज में फंस गए हो। तो डेप्ट ट्रैप क्या होती है, ये वो सिचुएशन होती है जहाँ पर जो बोरोवर होता है, बोरोवर को ज़्यादा लोन लेने पड़ते हैं इन ऑर्डर कि वो प्रीवियस लोन पे कर पाए और जिससे वो और इकोनॉमिकली डिप्रेस सिचुएशन में चला जाता है, जैसे स्वप्ना का केस था, ठीक है। उसके बाद टर्म्स ऑफ Credit आते हैं। जैसे आप जब भी कोई ऐप डाउनलोड करते हो वहाँ पर होते हैं ना टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाइड, हर जगह पर होते हैं। तो वो क्या होते हैं, नियम और शर्तें। जब भी आप कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हो उसकी कुछ नियम होते हैं, कुछ शर्तें होते हैं। क्रिकेट खेलने के कुछ नियम है, कुछ शर्तें हैं। ऐसे ही जब आप Credit लेने जाते हो बैंक में, लोन लेने जाते हो, तो वहाँ पर भी आपको कुछ नियम फॉलो करने होते हैं जिनको हम टर्म्स ऑफ Credit कहते हैं। अब Credit में क्या नियम होते हैं, Credit में क्या नियम होते हैं, जब भी आप Credit लेते हो यानी लोन लेते हो तो आपको क्या करना होता है, डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं, आपको कोलेट्रल सबमिट करना, कोलेट्रल क्या होता है बताऊंगा मैं, कोलेट्रल सबमिट करना होता है, आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देनी होती है अपने बारे में, साथ ही साथ वो कितने टाइम बाद आप पैसा वापस करोगे, कितना पैसा ले रहे हो, ये सारी चीज़ें डिस्कस करनी होती है। और इन सभी चीज़ों को मिलाकर हम क्या कहते हैं, टर्म्स ऑफ Credit बोलते हैं। यानी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है Credit से रिलेटेड, उन सब इन्फॉर्मेशन को मिलाकर हम क्या बोलते हैं, टर्म्स ऑफ Credit बोलते हैं। कोलेट्रल क्या होता है, बहुत आसान है। मान लो तुमने मेरे से पैसा लिया, तुमने मेरे से पैसा लिया, अब मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ, तो मैं तुमसे क्या बोलूँगा कि तुम कोई अपनी कीमती चीज़ मेरे पास गिरवी रख दो, सो that मेरे को ये विश्वास रहे कि तुम मेरा पैसा देने ज़रूर आओगे। तो ये क्या कहलाएगा, कोलेट्रल होता है। तो कोलेट्रल कोई भी वो चीज़ होती है जो एक बोरोवर यानी पैसे लेने वाला गिरवी रखता है और एक तरीके की प्रॉमिस का ये चीज़ काम करती है कि कल के दिन क्या होगा, अगर ये चीज़ मेरे पास गिरवी रखी है तो तुम्हें पैसे वापस करने आना पड़ेगा। जैसे मान लो तुमने मेरे से लोन लिया, तुमने अपनी बाइक मेरे पास गिरवी रख दी, तो अब अगर कल के दिन तुम लोन वापस करने नहीं आओगे तो मैं क्या करूँगा, इस बाइक को बेचकर अपना पैसा निकाल लूँगा, और अदरवाइज़ तो मुझे पता ही है कि भाई तुम्हारी बाइक इतनी कीमती चीज़ यहाँ पर है तो तुम्हें लोन वापस करने आना ही पड़ेगा। तो कोलेट्रल क्या है, एक एसेट है जो बोरोवर लेंडर को देता है एक प्रॉमिस की तरह, उसको बोलता है जब तक लोन रीपे नहीं किया ये तुम अपने पास रख सकते हो। टर्म्स ऑफ Credit मैंने बता दिया, जो भी इंफॉर्मेशन होती है Credit से रिलेटेड, जैसे interest rate, documentation, collateral, mode of repayment, इन सब इंफॉर्मेशन को मिलाकर हम क्या बोलते हैं, टर्म्स ऑफ Credit बोलते हैं। अब हमारे इंडिया में जो सबसे बड़ा बैंक है वो कौन सा है, जो सबसे बड़ा बैंक है, जो सबका माई बाप है, वो है हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये जो वो बैंक है जो सबको सुपरवाइज करता है, बोलता है कि मैं सबकी देखभाल करूंगा जितने भी छोटे-छोटे बैंक्स हैं, ठीक है। जो, जो भी बैंक्स होते हैं उनको हम फॉर्मल सोर्स बोलते हैं, और जो भी बैंक नहीं है जैसे आपके रिश्तेदार ये सब हैं, इनको इनफॉर्मल बोलते हैं। इस टॉपिक पर डिटेल में डिस्कस करेंगे, आरबीआई को डिस्कस कर लें उसके बाद। तो आरबीआई क्या करता है ना, आरबीआई हमारा हर बैंक का माई बाप है इंडिया में। तो माई बाप क्या करते हैं, सुपरवाइज करते हैं छोटे-छोटे बैंक को। तो आरबीआई का पहला फंक्शन क्या होता है, आरबीआई का पहला फंक्शन होता है कि वो इंडिया में जितने भी फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit है, यानी जितने भी छोटे-मोटे बैंक्स हैं उन सबको सुपरवाइज करता है। दूसरा फंक्शन आपको पता है, आरबीआई क्या करता है, करेंसी नोट्स को इशू कराता है on the behalf of central government. तीसरा फंक्शन, आरबीआई ये चेक करता है कि ये जो बैंक है ये मिनिमम कैश बैलेंस मेंटेन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। मिनिमम कैश बैलेंस का मतलब क्या होता है, मान लो तुमने बैंक में अपना पैसा डिपॉजिट किया, तो ऐसा नहीं है कि अगर तुमने सौ रुपये डिपॉजिट किए तो बैंक वाले पूरे सौ रुपये का लोन दे देते हैं। क्यों? क्योंकि अगर वो पूरे सौ रुपये का लोन दे देंगे और कल को तुम अपना पैसा बैंक से वापस लेने जाओगे तो बैंक तुम्हें क्या देगा? कुछ नहीं दे पाएगा। तो बैंक क्या करता है, जब तुम जो पैसे जमा कराते हो बैंक में उसका कुछ परसेंट अपने पास रख लेता है, पंद्रह परसेंट अपने पास रखता है और बाकी का लोन दे देता है। तो आरबीआई चेक करता है कि क्या बैंक ज़्यादा लालच में तो नहीं आ रहे हैं, ऐसा तो नहीं कर रहे हैं कि वो ये पंद्रह परसेंट भी नहीं बचा रहे हैं और पूरा पैसा लोन में दे दे रहे हैं। तो थर्ड फंक्शन क्या होता है, आरबीआई चेक करता है कि banks are actually maintaining cash balance और नॉट. चौथी चीज़, आरबीआई ये चेक करता है कि ये जो बैंक है ये सिर्फ उन लोगों को लोन ना दे जो प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस है या बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ है, उन लोगों को भी लोन दे जो छोटे-छोटे ट्रेडर्स हैं, जो छोटे-छोटे फार्मर्स हैं, जिनको लोन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये चीज़ भी आरबीआई चेक करता है, मतलब आरबीआई सभी को चेक करता है। और फिफ्थ चीज़, आरबीआई हर बैंक को बोलता है पीरियोडिकली यानी टाइम टू टाइम कि हमें एक रिपोर्ट सबमिट करो जिसमें हमें बताओ कि तुमने कब किसको कितना पैसा दिया, कितने इंटरेस्ट रेट पे दिया, किस टाइम के बाद वापस आएगा, हर इन्फॉर्मेशन हमें दो। ये पांच फंक्शन आरबीआई करता है, बड़े ही आसान से फंक्शन है, I hope so आपको याद भी हो जाएंगे। इनमें से कोई भी तीन चार फंक्शन याद कर लो, बड़े आसान है। उसके बाद आते हैं formal informal source of credit पे, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। अब फॉर्मल इनफॉर्मल क्या होता है, वर्ड पकड़ो फॉर्मल और इनफॉर्मल। फॉर्मल मतलब जहाँ फॉर्मेलिटी करनी पड़े और इनफॉर्मल मतलब जहाँ फॉर्मेलिटी नहीं करनी पड़े। जब आप किसी बैंक के पास लोन लेने जाते हो तो ऐसे नहीं ना बोलते हो भाई थोड़ा लोन दे दे, ये दे दे, ऐसे नहीं बोलते हो। आप प्रॉपर सलीके से बात करते हो, अपना आधार कार्ड दोगे, पैन कार्ड दोगे, यानी प्रॉपर फॉर्मेलिटी करोगे। लेकिन जब आप किसी दोस्त से लोन लेते हो, किसी रिश्तेदार से लोन लेते हो, तो आप वहाँ नहीं, वहाँ वो आपसे आधार कार्ड नहीं मांगेगा, उसको आप जाकर ऐसे गले में हाथ डालोगे, बोलोगे भाई कुछ पैसे की ज़रूरत है। तो ये आप इनफॉर्मल तरीके से, यानी कोई फॉर्मेलिटी नहीं करनी पड़ी। तो फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit क्या होते हैं, जब आप किसी ऐसी जगह से लोन लेते हो जहाँ पर आपको फुल प्रॉपर प्रोसीजर्स फॉलो करते पड़ते हैं, तो वो फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit है, जैसे बैंक से लोन लेना या किसी इंस्टीट्यूशन से लोन लेना। और जब आप किसी अपने रिलेटिव से, किसी लैंडलॉर्ड से, किसी दोस्त से लोन लेते हो जहाँ पर आपको कोई फॉर्मेलिटीज़ ना करनी पड़े, तो वो इनफॉर्मल सोर्स ऑफ Credit है। अब इनमें अंतर क्या आ जाता है, फॉर्मल और इनफॉर्मल में अंतर क्या है? फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit में क्या होता है, जितनी भी एक्टिविटीज़ है उनको सुपरवाइज करने के लिए आरबीआई होता है, लेकिन इनफॉर्मल में सुपरवाइज करने के लिए कोई नहीं है। अगर आपने किसी से लोन लिया है अपने दोस्त से, तो वो दोस्त ही भगवान है, उसके ऊपर फिर कोई नहीं है सुपरवाइज करने को। वो दोस्त चाहे आपको मारे पीटे कुछ भी करे, वही है। लेकिन जो है फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit में क्या होता है, प्रॉपर टर्म्स ऑफ Credit होते हैं। प्रॉपर टर्म्स ऑफ Credit जैसे कि मान लो फिक्स हो गया कि छः परसेंट इंटरेस्ट रेट है, ये फिक्स है। लेकिन इनफॉर्मल में कुछ भी ऐसा नहीं है। इनफॉर्मल में वो देखेंगे भाई ये मजबूर है, इसको ज़रूरत है, तो बोल देंगे दस परसेंट इंटरेस्ट रेट है। मान लो किसी तुमने अपने रिश्तेदार से लिया, उस रिश्तेदार ने तुम्हारा फ़ायदा उठा लिया और बोल दिया कि दस परसेंट ब्याज पे देंगे, दस परसेंट इंटरेस्ट रेट पे देंगे, या उसने क्या किया कुछ टाइम के बाद इंटरेस्ट रेट को डबल कर दिया, बढ़ा दिया। तो यहाँ पर क्या होता है, टर्म्स ऑफ Credit फिक्स नहीं होते हैं। थर्ड चीज़ क्या होती है, जब आप किसी बैंक से लोन लेते हो और आप लोन वापस नहीं कर पा रहे हो या कुछ भी हो रहा है, तो बैंक वाले कोई भी अनफेयर तरीका इस्तेमाल नहीं करते, अनफेयर प्रैक्टिस इस्तेमाल नहीं करते। ऐसा नहीं करेंगे कि लठ लेकर आपके घर पहुंच जाएंगे कि भाई लोन वापस करो, कोई भी अनफेयर तरीका यूज़ नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये अंडर द गवर्नमेंट आता है। लेकिन इनफॉर्मल में क्या होगा, इनफॉर्मल में तुम्हारे घर पे वो लोग आकर गुंडागर्दी करेंगे, बोलेंगे पैसा दो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अनफेयर प्रैक्टिस वो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर यही लोग भगवान होते हैं जो आपको लोन दे रहे होते हैं इनफॉर्मल में, वही भगवान है। और अगर आप पुलिस के पास भी जाओगे तो पुलिस भी तुमको बोलेगी कि जब तुम्हारी लोन वापस करने की हिम्मत नहीं थी तो काहे को लोन लिया। तो फॉर्मल इनफॉर्मल में क्या अंतर आता है? फॉर्मल में activities are supervise by Reserve Bank and informal में activities are not at all supervise by anyone. Formal में there are proper terms of credit, informal में no terms of credit. Formal में no unfair means can be used, informal में unfair means can be used, there is no one to stop them. अब हमारे इंडिया में प्रॉब्लम पता है कहाँ पर है कि सब कुछ हमें पता है कि फॉर्मल सोर्स ऑफ Credit से लोन लेना चाहिए, लेकिन फिर भी आज के टाइम पर भी जो लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, वो आज भी इनफॉर्मल पर डिपेंड करते हैं, यानी अपने रिश्तेदार से या किसी बड़े लैंडलॉर्ड से या किसी दोस्त से लोन लेना प्रेफर करते हैं। उसकी दो रीजंस होते हैं। पहला रीज़न है लैक ऑफ प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स। आज भी हमारे इंडिया में कई सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हैं ही नहीं कि वो बैंक में जाकर अपने लिए लोन ले सकें। और दूसरा है लैक ऑफ कोलेट्रल। कुछ लोग इतने गरीब हैं कि उनके पास गिरवी रखने के लिए कुछ नहीं है, तो जब किसी के पास गिरवी रखने के लिए कुछ नहीं होगा तो बैंक ऐसे में उनको कोई बड़ा लोन देता नहीं है, तो उन्हें मजबूरी में क्या करना पड़ता है, मजबूरी में जाकर किसी लैंडलॉर्ड से, किसी दोस्त से लोन लेना पड़ता है और उनकी मजबूरी का वो लोग फ़ायदा भी उठाते हैं। अब लेकिन ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करने का भी एक तरीका है, उस तरीके को हम कहते हैं self help group. Self help group मतलब खुद की सहायता करने वाले ग्रुप। कहते हैं ना, जब कोई तुम्हारी सहायता नहीं कर रहा है तो तुम खुद की सहायता करो, क्योंकि जो खुद की सहायता करेगा उसकी सहायता ऊपर वाला करने लग जाएगा। तो ये सेल्फ हेल्प ग्रुप वही कॉन्सेप्ट होता है। ये कुछ ऐसे लोगों का ग्रुप होता है, 15-20 लोगों का ग्रुप, जो क्या करते हैं, रेगुलरली मिलते हैं और मिलकर कुछ सेविंग्स करते हैं। कितनी सेविंग्स कर रहे हैं ये डिपेंड करता है कि वो कितना कमा रहे हैं। कोई ज़्यादा सेविंग करता है, कोई कम सेविंग करता है। ये लोग क्या करते हैं, मंथली या रेगुलरली मिलते रहते हैं और रेगुलरली सेविंग्स करते रहते हैं। और ये जो सेविंग्स होते हैं इनकी मदद से ये लोग क्या करते हैं, इनकी मदद से कोई ऐसी चीज़ खरीदते हैं जो जिसकी रिक्वायरमेंट पूरे ग्रुप को होती है। इससे क्या होता है, इनका इंडिविजुअल जो फाइनेंशियल प्रेशर आएगा इन पर वो कम हो जाता है। इंडिविजुअल फाइनेंशियल प्रेशर का मतलब, मान लो तुम्हारा एक सेल्फ हेल्प ग्रुप है और तुम सबने मिलकर एक जेसीबी ली, तो ऐसे में क्या होगा, तुम्हारा अकेले पर बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, बहुत बड़ा फाइनेंशियल प्रेशर नहीं आएगा। लेकिन क्योंकि क्यों क्योंकि अब तुमने ग्रुप में ली है तो सब में क्या हो गया, वो खर्चा बट गया। लेकिन अगर तुमने अकेले वो जेसीबी ली होती तो भाई साहब बहुत खर्चा आ जाता। तो ग्रुप के होने से क्या हो जाता है, ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप की सेविंग्स होने से क्या हो जाता है, तुम्हारा जो इंडिविजुअल फाइनेंशियल प्रेशर होता है वो बहुत हद तक कम हो जाता है। और क्या होता है, जो कोई भी इंसान जो इस ग्रुप का मेंबर है वो क्या कर सकता है, इस ग्रुप से लोन ले सकता है। अब तुम अपने ग्रुप से अगर लोन लोगे तो तुम्हें क्या नहीं करना पड़ेगा, कोई कोलेट्रल नहीं देना पड़ेगा, कोई प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं देना होंगे। क्यों? क्योंकि सब लोग यहाँ पर तुम्हें जान रहे होंगे, पहचान रहे होंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, तुम्हारी जो लैक ऑफ कोलेट्रल है, लैक ऑफ डॉक्यूमेंटेशन है, ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। साथ ही साथ अगर ये ग्रुप रेगुलरली दो साल तक सेविंग्स करते हैं तो इन ग्रुप्स को बैंक से लोन भी मिल सकता है। बस इनको क्या करना होगा, लगातार दो साल तक सेविंग्स करनी पड़ेगी। पहले के टाइम पर सिर्फ वुमेन ही सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाती थी, अब मेन के भी सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं। जैसे अचार बनाने के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप से होते हैं, कई सारी दुकानें ऐसी होती हैं, शॉप्स ऐसी होती हैं, मैं नाम जानता हूँ, नाम नहीं लूँगा, ठीक है, बट कई सारी शॉप्स ऐसी हैं जो क्या करती हैं, अपना सामान किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप से बनवाती हैं, उनको ऑर्डर दे देती हैं और वो लोग बनाते हैं, अचार बनाते हैं, पापड़ बनाते हैं, ये सारे काम करते हैं। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप का ये कॉन्सेप्ट है कि वो लोग रेगुलरली मिलते हैं, रेगुलरली पैसे सेव करते हैं, उस सेविंग्स का वो लोग इस्तेमाल करते हैं कोई कॉमन गुड खरीदने में, और साथ ही साथ उस सेविंग्स की मदद से कोई मेंबर लोन भी ले सकता है without giving any collateral, without giving any proper documents. और इसकी मदद से दो चीज़ें होती हैं, पहली ये लोग खुद की सहायता कर पा रहे हैं और हम एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर पा रहे हैं। वो प्रॉब्लम क्या थी कि जिन लोगों के पास कोलेट्रल नहीं था, जिन लोगों के पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं है, अगर वो एक सेल्फ हेल्प ग्रुप का मेंबर है तो उनको बिना बैंक जाए अच्छा खासा बढ़िया तरीके से लोन मिल सकता है। और इस तरीके से हमारे इस चैप्टर का भी क्या हो जाता है, इस चैप्टर का भी पैकअप हो जाता है। मूव ऑन करते हैं हमारे लास्ट चैप्टर पर, जिसमें बड़ी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, बहुत छोटा सा टॉपिक है, that is globalisation Indian economy. पूरा चैप्टर कटा हुआ है, CBSE में सिर्फ दो टॉपिक आने वाले हैं, तो उसको भी हम कर लेते हैं। तो Globalisation चैप्टर में हमको सिर्फ दो ही टॉपिक करने हैं। पहला है what is Globalisation, दूसरा है factors that have enabled globalisation. Globalisation क्या होता है? Globalisation का सिंपल मतलब है वर्ल्ड के अलग अलग हिस्सों का आपस में कनेक्ट होना। अब वर्ल्ड के अलग अलग हिस्से आपस में कनेक्ट कैसे होते हैं? कोई इंसान तो है नहीं कि शादी करा दी और कनेक्ट हो गए, नहीं भाई, ये कैसे कनेक्ट होंगे? व्यापार की मदद से। हम बोलते हैं जिन दो कंट्रीज़ के बीच में जितना ज़्यादा व्यापार होगा उतनी ज़्यादा वो कंट्रीज़ आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट होती जाएंगी, क्लोज होती जाएंगी। तो Globalisation क्या है? वर्ल्ड के अलग अलग हिस्सों का आपस में कनेक्ट होना with the help of trade, with the help of investment. अब एमएनसी इसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, हमको एमएनसी के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ना है because it is out of your syllabus, लेकिन आप जान लो जो एमएनसीज होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, क्योंकि ये क्या करती हैं, ये एक से ज़्यादा कंट्री में अपने आप को कंट्रोल करती हैं, अपने प्रोडक्शन को कंट्रोल करती हैं, जिससे क्या होता है, इनका सामान दूसरे देश में, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, ऐसे जाता रहता है, व्यापार होता रहता है, वो कंट्रीज आपस में कनेक्ट होती रहती है। तो Globalisation क्या है आप समझ जाते हो, क्या क्या तरीके हैं। एक तो व्यापार की मदद से हम Globalisation कर सकते हैं, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट की मदद से, और दूसरा तरीका होता है movement of people. Movement of people में क्या होता है, जब इंडिया का बंदा अमेरिका जाएगा तो अमेरिका में अपना कल्चर ले जाएगा, अमेरिका का इंडिया आएगा तो वो यहाँ पर अपना कल्चर लाएगा। तो इस तरीके से भी क्या होगा, इस तरीके से भी कंट्रीज आपस में कनेक्ट होती है और जो वर्ल्ड होता है वो ग्लोबलाइज होता है। अब बात करते हैं factors that have enabled globalisation, यानी जिनकी मदद से Globalisation को एक बूम मिला है, एक बूस्ट मिला है और Globalisation और अच्छे से हो पाया। सबसे पहला फैक्टर जिसको कभी इग्नोर नहीं कर सकते, that is technology. पिछले कुछ टाइम में इतना तगड़ा इंप्रूवमेंट आ गया है टेक्नोलॉजी में कि वर्ल्ड को आपस में कनेक्ट करना बहुत आसान हो गया है। जैसे इसका क्लियर एग्जांपल है ट्रांसपोर्टेशन। पहले के टाइम पर ट्रांसपोर्टेशन में बहुत प्रॉब्लम होती थी, लेकिन अब ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी हो गई है कि आप दो तीन दिन के अंदर ही एक कंट्री से दूसरी कंट्री सामान भेज सकते हो। और इससे जो व्यापार है यानी ट्रेड है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कंट्रीज़ के बीच में कि वर्ल्ड बहुत ग्लोबलाइज हो गया है। दूसरा है improvement in IT sector.
जो IT sector में जो टेक्नोलॉजी है उसने इतनी तगड़ी ग्रोथ पकड़ी है और आज के टाइम पर तो एआई भी आ गया है कि आप यहाँ बैठे किसी दूसरी कंट्री में ईमेल कर सकते हो, पूरा ऑर्डर वॉर्डर सब कुछ कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो, सब कुछ। इसकी मदद से भी Globalisation को एक बहुत तगड़ा बूस्ट मिला है। बाकी इसको डिटेल में हमें कैसे लिखना है आपको स्क्रीन पर दिख रहा है और इसमें कुछ भी नहीं है। इसको तो आप बनाकर भी लिख सकते हो कि technology, transportation technology, telecommunication technology, IT sector, ये सब बनाकर लिख लोगे। एक और भी चीज़ है जिसकी मदद से क्या हुआ है, जिसकी मदद से Globalisation को एक बूम मिला है और जिसकी वजह से Globalisation और बढ़िया जा पाया, वो है लिबरलाइजेशन। लिबरलाइजेशन क्या होता है? बेसिकली जब व्यापार किया जाता है तो दो चीज़ें होती हैं, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट। यानी या तो किसी सामान का आना उसको इंपोर्ट बोलते हैं, किसी चीज़ या फिर जाना उसको एक्सपोर्ट बोलते हैं। मान लो चाइना से कुछ टॉयज़ आ रहे हैं तो वो क्या हो रहे हैं, हमारे इंडिया में इंपोर्ट हो रहे हैं, तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट के पास राइट है, वो क्या कर सकती है, उन टॉयज़ पर टैक्स लगा सकती है। और इसी टैक्स लगाने को हम टैरिफ बैरियर बोलते हैं या खाली बैरियर बोलते हैं, ट्रेड बैरियर बोलते हैं, ठीक है। इन ट्रेड बैरियर की मदद से गवर्नमेंट क्या करती है, ट्रेड को कंट्रोल करती है। मान लो उसे चाहिए कि चाइना से टॉयज़ आना बंद हो जाए तो वो बहुत ज़्यादा टैक्स लगा देगी, यानी बहुत ज़्यादा बैरियर्स को बढ़ा देगी, तो उससे क्या हो जाएगा, टॉयज़ आना बंद हो जाएंगे। और मान लो हमारी गवर्नमेंट को चाहिए चाइना से बहुत सारे टॉयज़ आए तो वो क्या कर देगी, टैरिफ बैरियर्स को या ट्रेड बैरियर्स को बिल्कुल घटा देगी। तो इस तरीके से गवर्नमेंट क्या करती है, ट्रेड बैरियर्स की मदद से ट्रेड को कंट्रोल करती है। अब कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस का ये मानना है कि इन ट्रेड बैरियर्स की मदद से जो ट्रेड है वो फ्रीली नहीं हो पाती। जैसे हमारे इंडिया में भी जब हमारा इंडिया आज़ाद हुआ था तो हमने देखा था कि जो इंडिया गवर्नमेंट थी वो चाहती थी कि पहले हमारी जो मार्केट है, इंडिया मार्केट के जो लोग हैं वो लोग खुद को स्टेबल कर लें, तब जाकर हम वर्ल्ड मार्केट से कॉम्पिटिशन करेंगे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया था, ट्रेड बैरियर्स को बढ़ा दिया था। उससे क्या हो गया था, बाहर से सामान आना कम हो गया था और इंडिया के जो प्रोड्यूसर्स थे उनको मौका मिला था खुद को ग्रो करने का। लेकिन उसके बाद जब 1991 के बाद इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि अब हमारे यहाँ हम लोग इतने स्टेबल हो गए हैं कि हम वर्ल्ड मार्केट से कॉम्पीट करें, तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया, ट्रेड बैरियर्स को घटा दिया ताकि बाहर से सामान आने लगा और हम वर्ल्ड मार्केट से कॉम्पीट करने लगे। यानी ट्रेड बैरियर्स से क्या होता है, हम ट्रेड को कंट्रोल करते हैं। और लिबरलाइजेशन का मतलब होता है आज़ाद करना, यानी जब हम इन ट्रेड बैरियर्स को कम्प्लीटली हटा देते हैं, यानी ट्रेड को यानी व्यापार को कम्प्लीटली फ्री कर देते हैं, उस प्रोसेस को हम लिबरलाइजेशन बोलते हैं। जब आप ट्रेड को कम्प्लीटली फ्री कर दोगे तो आप इजीली सामान किसी भी देश से दूसरे देश में भेज पाओगे, वहाँ से मंगा पाओगे, क्योंकि अब उस पर कोई टैक्स नहीं है। तो हर कंट्री चाहेगी आपके देश में अपना, अपना सामान भेजे, या आप चाहोगे उस देश में जहाँ पर कोई ट्रेड बैरियर्स नहीं है वहाँ पर अपना सामान भेजो। तो लिबरलाइजेशन की मदद से भी Globalisation को एक बूस्ट मिला है। लिबरलाइजेशन क्या होता है, बेसिकली ट्रेड बैरियर्स को हटाना और ट्रेड को कम्प्लीटली फ्री करना ही हमारा लिबरलाइजेशन है। That is removing barriers और restrictions set by government is known as liberalisation. इसकी मदद से भी क्या हुआ है, Globalisation को एक बहुत बड़ा बूम मिला है। और इसी बूम के साथ हम क्या करते हैं, हम हमारी इस क्लास को एंड करते हैं, जहां पर आपके चारों चैप्टर्स खत्म हो चुके हैं। अब इसके बाहर और कुछ भी नहीं आएगा आपका Class 10 Economics से। इस वीडियो को आपने देख लिया है, अभी हम कोशिश करेंगे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने की हमारी नेक्स्ट क्लास में।
मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में एक और One Shot Video के साथ। तब तक इस वीडियो को अगर ये समझ नहीं आई एक और बार रिवाइज कर लेना। इसके नोट्स मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। एंड अब तो मैं Instagram पे भी आ गया हूँ, तो वहाँ पर भी आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हो। वहाँ पर भी अगर आपको कोई डाउट है पूछ सकते हो। वैसे मैं आपको प्रेफर करूँगा आप Instagram की जगह टेलीग्राम पर अगर आपको कोई डाउट है वहाँ पर पूछो, क्योंकि Instagram में थोड़ी डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा है, टेलीग्राम पर डिस्ट्रैक्शंस कम है। ठीक है, तो अभी टेलीग्राम पर है ना, बाद में हम जाकर हम Instagram पर आप सबसे कनेक्ट हो जाएंगे। तो ये होती है क्लास का सफ़र हमारे यहीं पर एंड। आई होप आपको Economics समझ आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई One Shot Video के साथ। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट एवरीवन, बढ़िया आराम से तैयारी करो। Good bye.